नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं श्री राम श्री कृष्ण, मानस एवं गीता का तुलनात्मक विवेचन, भाग एक बाय डॉक्टर श्री रामकिंकरजी महाराज। उवाच, अनगिनत धर्म ग्रंथों के होते हुए भी आधुनिक हिंदू समाज में जिन दो ग्रंथों को सर्वाधिक महत्व प्राप्त है, वे हैं गीता और रामायण। इन दोनों ग्रंथों की असाधारण लोकप्रियता का रहस्य है इनकी सार्वजनीनता। हिंदू धर्म अगिनत संप्रदायों में बटा हुआ है। उनकी आस्था के ग्रंथ भी अलग अलग हैं। उन पुस्तकों में अनेक उदात्त सिद्धांत हैं, पर उनमें आग्रह की तीव्रता है। गीता और रामचरितमानस में जीवन के प्रति उदार और व्यापक दृष्टिकोण है, इसीलिए वह किसी वर्ग विशेष का ग्रंथ न होकर सारी मानव जाति के लिए उपयोगी है। गीता और मानस की इसी विलक्षणता के कारण विभिन्न संप्रदाय के लोग उनकी व्याख्या अपनी सांप्रदायिक मान्यता के अनुकूल करने की चेष्टा करते रहे हैं। उन्हें सभी अपना कहकर गौरवान्वित होना चाहते हैं। कभी कभी यह प्रश्न किया जाता है कि इन दोनों ग्रंथों की विचारधारा में सर्वथा साम्य है या इनकी दृष्टि में भी कोई भिन्नता विद्यमान है। अधिकांश विचारकों ने उनके साम्य पर बल दिया है और यह है भी यथार्थ। फिर भी इस प्रश्न पर अधिक व्यापक दृष्टि से विचार की आवश्यकता है। यदि कहीं प्रश्नों पर दोनों में भिन्नता विद्यमान है तो उसके पीछे क्या कारण है? वर्तमान युग के संदर्भ में इन विचारों की क्या उपयोगिता है? उन्हें हम किस रूप में ग्रहण कर सकते हैं? इस जिज्ञासा ने ही दोनों ग्रंथों के तुलनात्मक अध्ययन की प्रेरणा प्रदान की है। इस प्रश्न पर न केवल दोनों ग्रंथों के सिद्धांतों को दृष्टिगत रखकर विचार करना है, अपितु इन दोनों ग्रंथों के साम्य और पार्थक्य को अधिक अच्छी तरह हृदयंगम किया जा सकता है। हमारे देश और संस्कृति के प्रतिनिधि ग्रंथ के साथ साथ गीता और मानस हमारे उन दो अवतारों के से भी संबद्ध हैं जिन्हें अधिकांश हिंदू पूर्णावतार मानते हैं। वे हैं श्री राम और श्री कृष्ण। असंख्य अवतारों में इन्हीं दोनों के रूप रंग का ऐसा वर्णन किया गया है कि यदि वेश मात्र परिवर्तित कर दिया जाए तो राम कृष्ण हो सकते हैं और कृष्ण राम। प्रसिद्ध गाथा है कि जब तुलसीदास की प्रार्थना पर कृष्ण वंशी का परित्याग कर धनुष बाण धारण कर लेते हैं। भक्त ने बस अनुरोध भी इतना ही किया था, धनुष बाण ल्यो हाथ, क्योंकि उसे पता था कि अंतर तो वंशी और धनुष का है। वय वपु वरण रूप सोई आली की बात यहाँ भी पूरी तरह चरितार्थ है। तात्विक दृष्टि से एक ही ब्रह्म श्री राम और श्री कृष्ण के रूप में अवतरित होता है।
भावनात्मक दृष्टि से दोनों के साम्य पर बहुत कुछ कहा गया है। नंददास जी तो प्रातःकाल दोनों का स्मरण करने की प्रेरणा देते हैं। राम कृष्ण कहिए उठी भोर, अवध ईस वे धनुष धरे हैं, यह ब्रज माखन चोर। उनके छत्र चंवर सिंहासन, भरत शत्रुघ्न लक्ष्मण ज़ोर। इनके लकुट मुकुट पीताम्बर, नित गायन संग नंद किशोर। उन सागर में शिला तराई, इन राख्यों गिरि नख की कोर। नंद दास प्रभु सब तजी भजिए, जैसे निरखत चंद चकोर। इन दोनों अवतारों में जहाँ इतना साम्य है, वहाँ जीवन की दृष्टि से दोनों में भिन्नता भी कम नहीं है। गीता और मानस के तुलनात्मक अध्ययन के लिए दोनों के तात्विक और भावनात्मक एकत्व के साथ साथ जीवन दर्शन की इस भिन्नता को भी दृष्टिगत रखकर विचार करना होगा। श्री रामचरितमानस में जहाँ भगवान श्री राम का पूरा चरित्र चित्रित किया गया है, वहाँ गीता में श्री कृष्ण का चरित्र न होकर उनके विचारों का दर्शन होता है। उनके चरित्र का अध्ययन करने के लिए हमें महाभारत, श्रीमद् भागवत, हरिवंश पुराण आदि ग्रंथों का आश्रय लेना होगा। गीता की पृष्ठभूमि क्या है? कौरव और पांडव कुरुक्षेत्र में शस्त्र संदत होकर युद्ध के लिए प्रस्तुत हैं और इस युद्ध में श्री कृष्ण की भूमिका बड़ी विलक्षण है। यह युद्ध भगवान राम और रावण के युद्ध से भिन्न प्रकार का है। रामायण के युद्ध में राम और रावण का एक दूसरे के विरुद्ध सीधा संघर्ष है, पर महाभारत का युद्ध कौरव और पांडवों का युद्ध है और इस युद्ध में बहिरंग दृष्टि से श्री कृष्ण की भूमिका तटस्थता के निकट दिखाई देती है, क्योंकि इस युद्ध में उनकी सेना कौरवों की ओर से लड़ रही थी और वे पांडवों की ओर से रणक्षेत्र में भाग लेने पर भी शस्त्र न उठाने की प्रतिज्ञा कर चुके हैं। उनका कार्य अर्जुन का रथ चलाना भर है। यद्यपि अंतरंग दृष्टि से सारा युद्ध वही लड़ रहे हैं। इस विरोधाभासी तथ्य के भौतिक और आध्यात्मिक पक्षों को भली प्रकार समझ लिया जाना चाहिए। ऐतिहासिक दृष्टि से कौरव और पांडव एक ही परिवार के सदस्य हैं। इस दृष्टि से श्री कृष्ण का उन दोनों से समान संबंध है। फिर भी उनका आंतरिक लगाव पांडवों से अधिक है। विशेष रूप से पांडवों में भी अर्जुन उनके अभिन्न मित्र हैं, पर यह श्री कृष्ण की व्यक्तिगत प्रियता से संबद्ध था। यदुवंशी इस प्रश्न पर विभाजित थे और ऐसा लगता है कि श्री कृष्ण इस प्रश्न पर अल्पमत में थे। यदुवंशियों की तो बात ही क्या, उनके बड़े भाई बलराम भी इस संबंध में कृष्ण से भिन्न मत रखते थे। अज्ञातवास से लौटने के पश्चात पांडवों के समक्ष प्रश्न यह था कि राज्य वापस लेने के लिए कौरवों के साथ कैसा व्यवहार किया जाए। उस समय इस प्रश्न पर विचार करने के लिए जो लोग एकत्र हुए थे, उनमें श्री कृष्ण और बलराम भी थे।
श्री कृष्ण की पूर्ण सहानुभूति पांडवों के साथ थी, किंतु बलराम का मत इससे भिन्न था। वे यह तो चाहते थे कि राज्य पांडवों को वापस मिले, पर इसके लिए उनकी दृष्टि में दुर्योधन से नम्रतापूर्वक व्यवहार किया जाना चाहिए था। अन्य लोगों की भांति केवल कौरवों को ही दोषी नहीं स्वीकार करते थे। उनका मत दृढ़ था और इस दुर्घटना में युधिष्ठिर का भी कम दोष नहीं है। महाभारत में इसका वर्णन इस रूप में किया गया है। अर्थात किसी भी दशा में कौरवों को उत्तेजित या कुपित नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने बलवान होकर ही पांडवों के राज्य पर अधिकार पाया है। युधिष्ठिर भी सर्वथा निर्दोष नहीं है, क्योंकि ये जुए को प्रिय मानकर उसमें आसक्त हो गए थे, तभी इनके राज्य का अपहरण हुआ है। अजमीढ़ वंशी कुरुक्षेत्र युधिष्ठिर जुए का खेल नहीं जानते थे, इसीलिए समस्त सुहृदों ने उन्हें मना किया था, परंतु इन्होंने किसी की बात नहीं सुनी। दूसरी ओर गांधार राज का पुत्र शकुनी जुए के खेल में निपुण था। यह जानते हुए भी ये उसी के साथ बार बार खेलते रहे। इन्होंने कर्ण और दुर्योधन को छोड़कर शकुनी को ही अपने साथ जुआ खेलने के लिए ललकारा था। उस सभा में दूसरे भी हज़ारों जुआरी मौजूद थे, जिन्हें युधिष्ठिर जीत सकते थे, परंतु उन सभी को छोड़कर इन्होंने सुबल पुत्र को ही बुलाया। इसीलिए उस जुए में इनकी हार हुई। जब ये खेलने लगे और प्रतिपक्ष की ओर से फेंके हुए पासे बराबर इनके प्रतिकूल पड़ने लगे, तब ये रोषावेश में आकर खेलने लगे। इन्होंने हठपूर्वक खेल जारी रखा और अपने को हराया। इसमें शकुनी का कोई अपराध नहीं है। इसके पश्चात बलराम इस युद्ध से दूर तीर्थ यात्रा के लिए चले जाते हैं। वे इस संघर्ष में उलझना नहीं चाहते थे। श्री कृष्ण ने भी इस दिशा में बड़ी व्यवहारिक चतुराई से कार्य किया। दुर्योधन और अर्जुन में सहायता का विभाजन करते हुए जब उन्होंने एक अक्षौहिणी सेना दुर्योधन को दे दी और स्वयं अर्जुन के साथ रहकर भी निरस्त्र रहने की प्रतिज्ञा की, तब वे केवल तत्कालीन परंपरा का ही पालन नहीं कर रहे थे। वस्तुतः उन्होंने इस प्रश्न पर यदुवंशियों की फूट को दृष्टिगत रखकर ही ऐसा निर्णय किया था। यह वे लोग थे जो कौरवों को हार्दिक सहानुभूति रखते थे। अतः स्वेच्छा से या श्री कृष्ण की अवज्ञा करके वे दुर्योधन की ओर से लड़ने का निर्णय करें, इससे यही अच्छा था कि उन्हें अपनी ओर से अनुमति प्रदान कर दी जाए। इससे यदुवंशियों में बाह्य एकता बनी रही। उस परिस्थिति में इसका महत्व भी था और यदुवंशियों का विनाश कुछ समय के लिए टल गया। यद्यपि भीतर भीतर यह आग सुलगती रही और यदुवंशियों के विनाश में कारण भी बनी। स्वयं निरस्त्र रहकर वे बहिरंग दृष्टि से अधिकाधिक तटस्थता का प्रदर्शन कर रहे थे।
इस प्रसंग में भी बलराम का मत श्री कृष्ण से भिन्न था। दुर्योधन जिस समय युद्ध का निमंत्रण लेकर बलराम के यहाँ पहुँचा, यहाँ उन्होंने बलराम जी ने अपना मनोभाव स्पष्ट कर दिया। वे चाहते थे कि यदुवंश इस संघर्ष में पूरी तरह तटस्थ रहे। उन्होंने दुर्योधन से यह स्पष्ट बता दिया कि मैं जो भी चाहूँ, किंतु श्री कृष्ण का अनुराग पांडवों के साथ है, वे उनका पक्ष लेंगे ही, और मैं श्री कृष्ण से भी इतना स्नेह करता हूँ कि उनके विरुद्ध जाने की कल्पना भी नहीं कर सकता। अतः मैंने युद्ध से अलग रहने का निश्चय किया है। रामायण का युद्ध इससे सर्वथा भिन्न परिवेश में लड़ा गया। यह एक पारिवारिक युद्ध नहीं था, इसमें युद्धरत दोनों पक्ष एक दूसरे से असंबद्ध थे। भगवान राम के समक्ष जातीय या पारिवारिक फूट का कोई प्रश्न नहीं था। वहाँ तो सारा देश और परिवार प्रेम और एकता के ऐसे सूत्र में आबद्ध था कि जिसको तोड़ सकना किसी के लिए संभव न था। इस युद्ध के लिए भगवान राम को अयोध्या की सेना भी बुलाने की आवश्यकता न थी। उनके साथ सारा दक्षिण भारत था। कोल, किरात, बंदर, भालू सभी उनके स्नेह सूत्र में आबद्ध उनके लिए जीवन अर्पित करने के लिए प्रस्तुत थे। फूट की समस्या प्रतिपक्ष के समक्ष अवश्य थी। रावण का अपने भाइयों से मतभेद है। विभीषण रावण से पृथक होकर श्री राम के पक्ष में चले गए, क्योंकि उन्हें लगा कि यह युद्ध न्याय और अन्याय के बीच है और रावण अन्याय का प्रतिनिधित्व कर रहा है। इस तरह यह युद्ध उस प्रकार की जटिलताओं से मुक्त था जिनका महाभारत के युद्ध में दर्शन होता है। वस्तुतः ये दोनों युद्ध अपने युग की मनोभावनाओं का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। पौराणिक दृष्टि से राम और रावण का युद्ध त्रेता युग में लड़ा गया और महाभारत का युद्ध द्वापर के अंतिम भाग में। दोनों युगों की सामाजिक चेतना, आदर्श और मानसिक पृष्ठभूमि सर्वथा भिन्न प्रकार की है। पौराणिक परंपरा में काल का विभाजन चार युगों में किया गया है। उनके नाम हैं सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। पुराण विकासवाद के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करते। उनकी दृष्टि में युगों के क्रम में ह्रासवाद का सिद्धांत मान्य है। युग संबंधी पौराणिक मान्यता आधुनिक विज्ञान से इतनी भिन्न है कि उनमें समन्वय असंभव सा है। आधुनिक विज्ञान सभ्यता का सारा इतिहास ही जहाँ पाँच हज़ार वर्षों का मानता है, वहाँ पौराणिक गणना करोड़ों वर्षों तक पहुँच जाती है। पौराणिक दृष्टि से कालचक्र अनवरत गति से चलता रहता है, अतः उसके लिए विकास और ह्रास की प्रक्रिया इतनी समीप हो भी नहीं सकती। आस्तिकता का प्रश्न भी इससे पूरी तरह संबद्ध है। ईश्वर यदि अनादि और अनंत है तो उनकी दृष्टि का इतिहास भी उनसे मिलता जुलता होना चाहिए।
आधुनिक विज्ञान जिन आधारों पर कालक्रम का निर्णय करता है, वे अंतिम हैं, यह मानना भौतिक विज्ञान के अंधश्रद्धालुओं के लिए ही संभव है। भौतिकवादी पृथ्वी का उत्खनन करता हुआ उससे उपलब्ध पदार्थों के आधार पर सभ्यता का कालक्रम निश्चित करता है। पर यह उत्खनन भी तो कुछ विशेष स्थानों पर ही संभव हुआ है। फिर पौराणिक काल में विकास की जिस स्थिति का वर्णन किया गया है, वह स्थूल भौतिक काल में विकास की जिस स्थिति का वर्णन किया गया है, वह स्थूल भौतिक पदार्थों के स्थान पर मनोबल और शब्द विज्ञान से संबद्ध है। आज स्थूल पदार्थों के माध्यम से शक्ति का प्राकट्य और प्रयोग का युग चल रहा है। भौतिक विज्ञान ने इस दिशा में बड़ी प्रगति की है, किंतु शक्ति, ऊर्जा, प्राकट्य के अन्य साधन भी हो सकते हैं। भौतिक विज्ञान के प्रयोक्ता भी तो पृथक पृथक देशों में ऊर्जा के प्रकटीकरण के लिए भिन्न भिन्न पदार्थों का प्रयोग करते हैं। अध्यात्म विज्ञान इसे मन और मंत्र के माध्यम से भी संभव मानता है। प्राचीन काल में इस दिशा में असाधारण प्रगति हुई थी। अब उन लोगों की बात और है जो अंधविश्वास का विरोध करते हुए भी स्वयं बौद्धिकता या तर्क के प्रति अंधश्रद्धालु हैं, जिनमें इन प्रयोगों के देखने या अनुभव करने के धैर्य का अभाव है। पुराणों ने अन्य युगों के जिन अद्भुत चमत्कारों का उल्लेख किया है, वे विशेष रूप से मंत्रजन्य थे। प्राचीन काल में जिन बाणों का प्रयोग किया जाता था, स्वयं उनमें कोई विलक्षणता नहीं थी, पर उन बाणों के साथ संकल्प और मंत्र के जो प्रयोग किए जाते थे, उन्हीं से शक्ति का प्राकट्य होता था। अतः आज उनके अवशेष की खोज का कोई अर्थ नहीं है। युग विभाजन में विकास और ह्रास को एक भिन्न अर्थ में भी देखा जा सकता है। विकास की आध्यात्मिक मान्यता भौतिकवादी मान्यता से सर्वथा भिन्न है। भौतिकवादी दृष्टि में विकास का अर्थ बाह्य समृद्धि, सुख, सुविधा आदि का विस्तार है। आध्यात्मिक दृष्टि में विकास और ह्रास में मानसिक धरातल की ही मुख्यता है। भौतिक दृष्टि से समृद्ध होते हुए भी व्यक्ति मानसिक दृष्टि से निम्न धरातल का हो सकता है। अतः युगों की व्याख्या करते हुए अंतःकरण के सद्गुणों को ही केंद्र मनाया गया है। शुद्ध सत्व समता विज्ञाना, कृत प्रभाव प्रसन्न मन जाना। सत्व बहुत रज कछुरति कर्मा, सब विधि सुख त्रेता कर धर्मा। बहुरज स्वल्प सत्व कछु तामस, द्वापर धर्म हर्ष भय मानस। तामस बहुत रजोगुण थोरा, कलि प्रभाव विरोध चहु ओरा।
जिस समय शुद्ध सत्व हो, समता विज्ञान जैसे गुण अंतःकरण में निवास करते हों, लोगों का मन निर्मल हो, तब उसे सतयुग कहते हैं। सत्व के साथ रज का मिश्रण और कर्म में किंचित आसक्ति और सुख की अनुभूति त्रेता का लक्षण है। रजोगुण का आधिक्य, तमोगुण और सतोगुण का यत्किंचित मिश्रण, हर्ष और शोक की भय प्रवर्तित होती रहने वाली मनोवृत्ति का दर्शन द्वापर में होता है। तमोगुण की अधिकता, रजोगुण का लघु मिश्रण और वैर विरोध की वृत्ति कलयुग का लक्षण है। अतः यदि मान भी लें कि भौतिक दृष्टि से आज विश्व जितना विकसित है, वैसा पहले कभी नहीं था, तब भी यह प्रश्न किया जा सकता है कि मानसिक दृष्टि से आज का व्यक्ति अधिक विकसित है या नहीं। विकास की दृष्टि से आज अमेरिका विश्व के सभी राष्ट्रों में आगे है, पर चारित्रिक या मानसिक धरातल पर भी उस राष्ट्र को हम विकसित मान सकते हैं। अपराध के आंकड़ों से यह स्पष्ट है कि इस दिशा में भी अमेरिका ही सबसे आगे है। अब तो अनेक विचारवान अमेरिकियों ने भी स्वयं यह प्रश्न किया है कि क्या हमारा राष्ट्र उन्माद की ओर बढ़ रहा है। अतः आध्यात्मिक कसौटी पर उसे हम कलयुग की ही स्थिति कह सकते हैं, भले ही वह विकास क्रम में चंद्रमा तक पहुँच गया हो, उसने चंद्रमा पर विजय ध्वज फहरा दिया हो, पर अपने मनस चंद्र पर वह पराजित और पीड़ित है। अस्तु हमारी पौराणिक मान्यता के अनुसार श्री राम का अवतार त्रेता में हुआ और श्री कृष्ण का द्वापर में। त्रेता युग में सामूहिक मनोभाव सात्विकता का था, पर साथ ही उसमें रजोगुण का भी प्रवेश हो गया था। इसका यह तात्पर्य नहीं है कि उस युग में तमोगुण या पाप था ही नहीं। तमोगुण या पाप की समस्या प्रत्येक युग में विद्यमान रहती है, फिर भी उसे कलयुग या त्रेता युग कहने का तात्पर्य एक दृष्टांत के द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। कालचक्र का विभाजन ऋतुओं के रूप में किया जाता है। ग्रीष्म, वर्षा और शरद के रूप में हम उसका मूल स्थूल विभाजन कर सकते हैं। ग्रीष्म ऋतु में मुख्यतः उत्ताप का अनुभव होता है। लू के थपेड़े व्यक्ति को झुलसा डालते हैं, पर यह आवश्यक नहीं कि ग्रीष्म में वर्षा का आगमन न हो। कई बार घोर घाम के दिनों में ऐसी वर्षा होती है कि व्यक्ति जुड़ा जाता है। कई दिनों तक शीतलता बनी रहती है, पर कितनी भी वर्षा क्यों न हो, उस ऋतु का नाम ग्रीष्म के रूप में ही लिया जाता है। और वर्षा ऋतु में भले ही कई दिनों तक वर्षा न हो, ताप का अनुभव होने लगे, पर उसे वर्षा काल ही कहेंगे। ठीक इसी तरह सभी युगों में पाप ताप भयानक रूपों में आते हैं, पर मुख्यतः काल का नामकरण परंपरा के अनुकूल ही होता है।
त्रेता युग में पाप का प्रतिनिधित्व रावण करता है। उसकी जाति को हम निशाचर कहते हैं। दूसरी ओर उसका उच्छेद करने के लिए ईश्वर का अवतार सूर्यवंश में होता है। इस तरह प्रकाश और अंधकार का यह युद्ध बड़ी सरलता से समझ में आ सकता है। पर द्वापर युग का युद्ध बड़ा ही विलक्षण है। यहाँ प्रकाश और अंधकार को पृथक कर पाना इतना सरल नहीं है। त्रेता युग की तरह वहाँ पाप और पुण्य की सत्ता अलग अलग नहीं है। त्रेता युग में सूर्यवंश में पवित्रतम राजाओं का प्रादुर्भाव होता है। महाराज निमि की परंपरा का तो कहना ही क्या, वह तो विदेहों की परंपरा है। इन दोनों वंशों का श्री राम और श्री सीता के विवाह के माध्यम से संबंध स्थापित होता है। द्वापर युग मिश्रित वासनाओं का काल है। प्रत्येक वंश और अधिकांश व्यक्तियों के जीवन में पाप और पुण्य इतने घुल मिल गए हैं कि यह कहना कठिन है कि कौन सा वंश पवित्र है और कौन सा अपवित्र। व्यक्तियों की भी यही दशा है। इसी के प्रतीकार्थ में प्रभु का यह अवतार चंद्रवंश में होता है। चंद्रमा प्रकाश पुंज है, अपनी शीतल रश्मियों से व्यक्तियों का ताप मिटाता है, विश्राम देता है, पर वह अंधकार के मध्य में प्रकट होता है। यदि वह न हो तो रात्रि का अंधकार भयावना हो उठेगा, मात्र चोर और हिंसक जंतुओं का काम रह जाएगा। ईश्वर के प्राकट्य के पूर्व की पृष्ठभूमि दोनों युगों में सर्वथा भिन्न है। त्रेता युग में दसमुख अपनी क्षमता से विश्व को वश में कर लेता है, पर उस समय विश्व के स्वामित्व के दो दावेदार हैं। यदि रावण मंडलीक मणि है तो महाराज दशरथ भी चक्रवर्ती सम्राट हैं। ससुर चक्रवई कौशला राउ, भुवन चारि दस प्रगट प्रभाऊ, आगे होई जही सुरपति लेई, अरध सिंहासन आसनु देई। भुजबल विश्व वस्य करी, राखसी कौन सुतंत्र, मंडलीक मणि रावण राज करई निज मंत्र। अतः यहाँ पाप और पुण्य का बराबरी का संघर्ष है। रावण यज्ञ ध्वंसक है तो महाराज दशरथ यज्ञ करता है। पर द्वापर युग में स्थिति सर्वथा भिन्न है। चंद्रवंश की अनेक शाखाओं का उल्लेख बड़े विस्तार से हरिवंश पुराण में किया गया है। कंस, शिशुपाल, दंतवक्त्र आदि सभी राजा भी किसी न किसी रूप में एक ही वंश से संबद्ध हैं। उसी वंश की एक शाखा में भगवान श्री कृष्ण भी अवतार ले लेते हैं। यहाँ तक कौरव पांडव भी सभी एक वंश के ही नहीं, एक ही परिवार के निकटतम सदस्य हैं। पाप और पुण्य का इतना निकट संबंध द्वापर की मनोभूमि को प्रकट करता है। यदुवंश अनेक शाखाओं में विभाजित था। भोज, वृष्णि और अंधक आंतरिक मनोमालिन्य से पीड़ित थे। वे कभी भी एक दूसरे का विश्वास नहीं कर पाते थे। चारित्रिक दृष्टि से द्वापर युग निम्न धरातल पर पहुँच गया था।
अन्य पात्रों की बात तो जाने दें, स्वयं श्री कृष्ण के अग्रज बलराम की सहानुभूति दुर्योधन के प्रति होना अपने आप में आश्चर्यचकित कर देने वाला कटु सत्य है। श्री लक्ष्मण, श्री भरत या शत्रुघ्न के लिए यह स्वप्न में भी कल्पना नहीं हो सकती थी, पर द्वापर में यह असंभव संभव बनकर आता है। त्रेता युग में रजोगुण की थोड़ी झलक दिखाई देती है। मंथरा या कैकई के हृदय में उठने वाला मनोभाव उसी की एक सांकेतिक सूचना है। पर इस मनोभाव को कहीं से प्रोत्साहन नहीं प्राप्त होता। ऐसी मनोभावना के कारण ही कैकई समाज से सर्वथा अलग थलग पड़ जाती है। पुत्र ने उनसे जीवन भर वार्तालाप नहीं किया। श्री लक्ष्मण ने तो सारा जीवन ही प्रभु की सेवा में लगा दिया। श्री शत्रुघ्न का जीवन समर्पण की पराकाष्ठा है। इसकी तुलना में स्यमंतक मणि की कथा का वर्णन हरिवंश पुराण में आता है। अक्रूर श्री कृष्ण के प्रिय भक्त हैं, पर मणि की चोरी करवा लेने में उन्हें कोई संकोच नहीं होता है। उनके हृदय में श्री कृष्ण प्रिया सत्यभामा के प्रति भी आसक्ति के भाव विद्यमान थे। शतधन्वा ने सत्राजित का वध करके वह मणि लाकर अक्रूर को दे दी। उसे लेकर वे वहाँ से भाग गए। अक्रूर के इसी क्रूर कृत्य का वर्णन संक्षेप में इस प्रकार किया गया है। कि श्री कृष्ण उस समय हस्तिनापुर में थे। महर्षि सत्यभामा की पीड़ा का उपशमन करने के लिए वे लौटकर शतधन्वा का पीछा करते हैं और उसका वध कर देते हैं। शतधन्वा के पास खोजने पर भी वह मणि नहीं मिली। पर आश्चर्य और दुख की पराकाष्ठा तब आती है जब बलराम श्री कृष्ण से प्रश्न करते हैं कि स्यमंतक मणि कहाँ है। श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, वह शतधन्वा के पास नहीं मिली। बलराम क्रोध में भरकर चिल्ला उठते हैं, धिक्कार है धिक्कार है। उन्हें लगता है कि श्री कृष्ण ने यह मणि छिपा ली है। इतना ही नहीं, वे इतने क्षुब्ध होते हैं कि श्री कृष्ण की आलोचना करते हुए वे द्वारिकापुरी का परित्याग कर देते हैं। महाराज जनक के राज्य में अतिथि रहकर वे दुर्योधन को गदा युद्ध की शिक्षा देते हैं। थोड़े ही दिन पूर्व लाक्षागृह में दुर्योधन ने पांडवों को जलाकर मारने की चेष्टा की थी। अतः श्री कृष्ण का दुर्योधन के प्रति रोष स्वाभाविक था। उसी दुर्योधन को गदा युद्ध की शिक्षा देना बलराम के लिए सर्वथा अनौचित्यपूर्ण था और यह सब हुआ केवल एक मणि की आशंका के कारण। त्रेता युग के भ्रातृ प्रेम की तुलना में इस प्रसंग का स्मरण आना स्वाभाविक है, जिसका वर्णन इस रूप में किया गया है। स्यमंतकम न नापश्य दत्त्वा भोजम महाबलम निवृत्तम चाब्रवीत कृष्णम रत्नम देहीति लांगली। नास्तीति कृष्णश्चोवाच ततो रामो रुषान्वितः।
छिक्षब्दस्तिक्त कृत्वा प्रत्युवाच जनार्दनम भ्रातृत्वान्मर्शयाम्येष स्वस्ति ते अस्तु वज्राम्यहं कृत्यं न मे द्वारकया न त्वया न च वृष्णिभिः। रामचरितमानस में अयोध्या वासियों के सौभाग्य की सराहना की गई। धन्य है यह नगर जहाँ ब्रह्म का अवतार हुआ, जहाँ श्री राम के मंगलमय राज्य में रहकर प्रजा धन्य हुई। उमा अवधवासी नर नारी कृतारथ रूप, ब्रह्म सच्चिदानंद धन, रघुनायक जहाँ भूप। उतना ही सौभाग्यशाली यदुवंशुओं को भी माना जाना चाहिए था, किंतु श्रीमद् भागवत में उन्हें सबसे बड़ा भागा बताया गया है, क्योंकि इतने निकट होते हुए भी यदुवंशियों ने भगवान को नहीं पहचाना। यदुवंशियों का अंतिम विनाशमूलक संघर्ष इसका सबसे बड़ा दृष्टांत है, जहाँ दुख और करुणा अपनी सीमा तक पहुँच जाते हैं। द्वापर युग की दूसरी घटना हमारे समक्ष कौरवों और पांडवों के संघर्ष के रूप में आती है। यद्यपि इसी भीषण दुर्घटना में श्रीमद् भागवत गीता के दिव्य ज्ञान को अभिव्यक्त किया गया। कौरव और पांडव एक कुल के ही नहीं, अपितु एक परिवार के सदस्य थे। क्या कौरव और पांडवों का युद्ध धर्म और अधर्म का युद्ध था? इस प्रश्न का उत्तर देना सरल नहीं है। बहुधा इसे धर्म और अधर्म के युद्ध के रूप में ही प्रस्तुत किया जाता है। एक अंश में हम इसे भले ही यथार्थ मान लें, किंतु अंतरंग दृष्टि से विचार करने पर यह स्पष्ट हो जाता है कि यह उस अर्थ में धर्म और अधर्म का युद्ध नहीं है जिस रूप में हम राम रावण के युद्ध को देखते हैं। इसीलिए दोनों युद्धों की अंतिम परिणति सर्वथा भिन्न रूप से होती है। रामायण के युद्ध की समाप्ति के पश्चात भगवान राम इंद्र से अनुरोध करते हैं कि वे अमृत वर्षा के द्वारा मृत बंदरों को जीवित करें। सुनु सुरपति कपि भालु हमारे, परे भूमि निश्चर ही मारे। मम हित लागी तजे इन प्राणा, सकल जियाउ सुरेश सुजाना। सुनु खगेश प्रभु कई यह बाणी, अति अगाध जानहि मुनि ज्ञानी। प्रभु सक त्रिभुवन मारि जियाई, केवल सक्र ही दीन ही बढ़ाई। सुधा बरषि कपि भालु जियाए, हर्षि उठे सब प्रभु पही आए। देवराज इंद्र ने प्रसन्नतापूर्वक इस अनुरोध को स्वीकार कर लिया। अमृत वर्षा के द्वारा सारी सेना जीवित कर दी गई। महाभारत के युद्ध में कौरवों की ओर से केवल तीन व्यक्ति शेष थे, कृतवर्मा, कृपाचार्य और अश्वत्थामा। पांडवों की एक अक्षौहिणी सेना शेष थी। भगवान श्री कृष्ण को लगा कि इस बची हुई एक अक्षौहिणी सेना का विनाश भी अपेक्षित है। उन्होंने पाँचों पांडवों को लेकर एक विशिष्ट तीर्थ की यात्रा की।
उसी रात्रि को अश्वत्थामा ने अवसर पाकर बची हुई एक अक्षौहिणी सेना का विनाश कर दिया। इस रात्रि को मारे जाने वालों में न केवल साधारण सैनिक थे, अपितु पांडवों के प्रधान सेनापति द्रौपदी के भाई धृष्टद्युम्न भी थे। उस रात्रि के विनाश का सबसे करुण पक्ष यह था कि अश्वत्थामा ने द्रौपदी से उत्पन्न पाँच पुत्रों का सिर काट लिया। अश्वत्थामा ने इन पाँचों सिरों को अपने विजय चिन्ह के रूप में ले जाकर प्रियमाण महाराज दुर्योधन को दिखाया। इससे उसे बड़ी प्रसन्नता हुई, क्योंकि उसे अपने शत्रुओं से बदला लेना अभीष्ट था। इस तरह महाभारत के युद्ध की परिणति सर्वनाश के रूप में हुई। पराजित पक्ष की अपेक्षा विजेता भी कम शोकातुर नहीं था, क्योंकि उसके समक्ष लक्ष लक्ष विधवाओं का आर्तनाद था। शोक और महाशून्य को छोड़कर उनके समक्ष बचा ही क्या था। पर इस विनाश के पीछे स्वयं श्री कृष्ण का संकल्प था। बहिरंग दृष्टि से यह तथ्य कितना अटपटा और भयावह प्रतीत होता है, किंतु श्री कृष्ण का यह कार्य उनकी तटस्थ निरपेक्ष न्याय दृष्टि का सर्वश्रेष्ठ दृष्टांत है। उनकी दृष्टि में यह संघर्ष अपने समग्र अर्थों में धर्म और अधर्म का संघर्ष नहीं था। यहाँ भी मिश्रित वासना का सिद्धांत कार्य कर रहा था। कौरवों की तुलना में पांडवों का चरित्र उदात्त था। यह मान लेने पर भी उनको पूर्ण आदर्श चरित्र के रूप में नहीं स्वीकार कर सकते। युधिष्ठिर और अर्जुन जैसे महापुरुषों के चरित्र में ऐसे क्षण आते हैं जब वे चारित्रिक दृष्टि से बड़े उच्च धरातल पर दिखाई देते हैं, पर समग्र जीवन में उनकी दुर्बलताएँ भी उतनी ही बड़ी थी। कौरवों के चरित्र में भी उदात्त चरित्र के कुछ चित्र आते हैं, फिर भी दुर्योधन की हिंसक वृत्ति प्रबल थी। दोनों पक्षों से लड़ रहे योद्धाओं में भी अद्भुत विरोधाभास दिखाई देता है। दुर्योधन के पक्ष से लड़ रहे व्यक्तियों में ऐसे भी महापुरुष हैं जिनकी गौरव गाथा का स्मरण कर आज भी हृदय भावाभिभूत हो उठता है। पितामह भीष्म उनमें अन्यतम थे। एक ऐसा महापुरुष जिसने अपने पिता को सुखी देखने के लिए आजीवन ब्रह्मचारी रहने का संकल्प किया, राज्य सत्ता का परित्याग कर दिया, जो धर्म का अद्वितीय ज्ञाता था। श्री कृष्ण के चरणों में जिसकी अनुरक्ति थी, जिसने भगवान परशुराम से सत्ताईस दिन तक युद्ध कर अपने अपूर्व शौर्य और शस्त्र कौशल का परिचय दिया था, फिर भी वह महापुरुष दुर्योधन की ओर से घोर युद्ध कर रहा था। भले ही उसकी मानसिक सहानुभूति पांडवों के प्रति हो रही हो। महारथी कर्ण हर दृष्टि से अद्भुत था, उसकी दान निष्ठा अतुलनीय थी, अनेक मानवीय गुणों का वह पुंज था। कृतज्ञता, मैत्री और शौर्य की वह साकार प्रतिमा था। पांडवों का ज्येष्ठ बंधु होकर भी वह दुर्योधन की ओर से संघर्षरत था। गुरु द्रोणाचार्य, कृपाचार्य आदि भी गुण मंडित थे। फिर भी न जाने वहाँ कौन सी बाध्यता थी जिसे वह धर्म की बाध्यता समझते थे, जिससे प्रेरित होकर इन लोगों ने दुर्योधन का साथ देने का निर्णय किया। इस तरह कौरवों के पक्ष में धर्माधर्म का यह अनोखा मिश्रण विद्यमान है। पांडवों के पक्ष में भी जो लोग संघर्षरत थे, उनमें भी इसी प्रकार का मिश्रण विद्यमान है। ऐसी स्थिति में इस युद्ध में एक पक्ष की समग्र विजय का तात्पर्य शुद्ध धर्म की विजय के रूप में नहीं हो सकता था। इसीलिए श्री कृष्ण एक निष्पक्ष न्यायाधीश की भांति कार्य कर रहे थे, जिसके सामने अपने और पराई का भेद न होकर शुद्ध न्याय विद्यमान था। रावण वध के पश्चात लंका पर विभीषण का शासन स्थापित होता है और सारे विश्व में मंगलमय राम राज्य की स्थापना होती है। हमारे सारे पुराण और इतिहास राम राज्य को अद्वितीय, न भूतो न भविष्यति के रूप में प्रस्तुत करते हैं। राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भय गए सब शोका, बयर न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई। वर्णाश्रम निज निज धर्म, निरत वेद पथ लोग, चलहि सदा पावहि सुखहि, नहीं भय शोक न रोग। दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू ही व्यापा। सब नर करहि परस्पर प्रीति, चलहि स्वधर्म निरत श्रुति नीति। चारिउ चरण धर्म जग माही, पूरी रहा सपनेहु अधनाही। राम भगति रत नर अरु नारी, सकल परम गति के अधिकारी। अल्प मृत्यु नहीं कवनियो पीरा। सब सुंदर सब बिरुज शरीरा, नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं कोई अबुध न लक्षण हीना। सब निर्दंभ धर्म रत पुनि, नर अरु नारी चतुर सब गुणी। सब गुणज्ञ सब पंडित ज्ञानी, सब कृतज्ञ नहीं कपट सयानी। राम राज नभघेस सुनु, सचराचर जग माहि, काल कर्म सुभाव गुण, कृत दुख हाहु ही नाही। भूमि सप्त सागर मेखला, एक भूप भूपति कोसला। भुवन अनेक रोम प्रति जासु, यह प्रभुता कछु बहुत न तासु। सो महिमा समुझत प्रभु केरी, यह बरनत हीनता घनेरी। सो महिमा खगेश जिन जानी, फिरी एह चरित तिन्हु रति मानी। सो जाने कर फल यह लीला, कहई महामुबिर दमसीला। राम राज कर सुख संपदा, बरनि न सकई फनीस सारदा। सब उदार सब पर उपकारी, विप्र चरण सेवक नर नारी। एक नारी व्रत रत सब झारी, ते मन वच क्रम पति हितकारी। दंड जतिन कर भेद जहाँ, नर्तक नृत्य समाज। जीतहु मनहि सुनई अस रामचंद्र के राज। फुलहि फलहि सदा तरु कानन, रहई एक संग गज पंचानन। खग मृग सहज बयरु बिसराई, सबनी परस्पर प्रीति बढ़ाई। कूजहि खग मृग नाना वृंदा, अभय चरण बन करही आनंदा। शीतल सुरभि पवन बह मंदा, गुंजत अलिलय चली मकरंदा। लता बिटप मागे मधु चवही, मन भावतो धेनु पय स्रवही। शशि संपन्न सदा रह धरनी, त्रेता भई कृत जुग कई करनी। प्रगति गिरिन विविध मणि खानी, जगदात्मा भूप जग जानी। सरिता सकल बहई बर बारी, शीतल अमल स्वाद सुखकारी। सागर निज मर्यादा रही, डारही रतन तटहि नर लहही। सरसिज संकुल सकल तड़ागा, अति प्रसन्न दस दिशा विभागा। विधुमही पूर मयूखन ही, रवि तब जेतन ही काज। मागे बारिद देहि जल रामचंद्र के राज। महाभारत के युद्ध की परिणति किसी ऐसे आदर्श राज्य के संस्थापन में नहीं होती। उसे अधिक से अधिक न्याय की विजय कह सकते हैं। राज्य के उत्तराधिकार के प्रश्न पर दुर्योधन अन्याय कर रहा था। वन से लौटने के बाद पांडवों का उचित स्वत्व उन्हें मिलना चाहिए था, किंतु दुर्योधन को लोभवृत्ति इतनी प्रबल थी कि वह पूरे राज्य का तो प्रश्न ही क्या, पांडवों को पाँच गाँव देने के लिए भी लड़ गया। दुर्योधन की वृत्ति रावण से भिन्न थी। रावण धर्म के विरुद्ध संघर्षरत था, इसीलिए वह उन सभी को नष्ट करने पर तुला हुआ था जिनके द्वारा धर्म को संरक्षण प्राप्त होता था। उसने देवता, ब्राह्मण और ऋषियों को अपने प्रहार का मुख्य लक्ष्य बनाया। शुभ आचरण कतहु नहीं होई, देव विप्र गुरु मान न कोई। नहीं हरि भगति यज्ञ तपदाना, सपने हु सुनई न वेद पुराना। इसीलिए रावण के अत्याचार से संत्रस्त पृथ्वी व्याकुल होकर देवता और मुनियों का आश्रय लेती है। दुर्योधन इस प्रकार की प्रवृत्ति से परिचालित नहीं था। वह धर्म नष्ट करने या ऋषि मुनि देवताओं के विरुद्ध युद्धरत नहीं था। उसके विद्वेष के मुख्य केंद्र पांडव थे। वह उन्हें नहीं सह सकता था। उनके प्रति दुर्व्यवहार करने में उसे हार्दिक सुख मिलता था। द्रौपदी को नग्न करने की आज्ञा देकर वह पांडवों को भरी सभा में अपमानित करना चाहता था। पर जहाँ तक अन्य लोगों से व्यवहार का प्रश्न था, वह सभ्य और शिष्ट था। वह स्वयं विशाल वैष्णव यज्ञ करता था। ब्राह्मणों को उदारता पूर्वक दान देता था। प्रजा के प्रति उसका व्यवहार बड़ा उत्तम था। महाभारत में उसके द्वारा किए जाने वाले सत्कर्मों का श्रेष्ठ चित्रण किया गया है। व्यक्तिगत रूप से अत्यंत स्वार्थी होते हुए भी अधर्म के प्रसार के लिए सक्रिय रूप से उसका कोई प्रयास नहीं था। अतः यह कहना अधिक उपयुक्त होगा कि यदि राम और रावण का युद्ध धर्म और अधर्म का संघर्ष था तो पांडवों और कौरवों का युद्ध न्याय और अन्याय को लेकर लड़ा गया था। इस युद्ध का संतोषजनक परिणाम यही था कि इसमें न्याय की विजय हुई और पांडवों को अपना उचित अधिकार प्राप्त हुआ।
महाराज युधिष्ठिर मानवोचित गुणों से युक्त थे, अतः उन्होंने योग्यता पूर्वक राज्य संभाला। उनके सुशासन में प्रजा संतुष्ट थी, पर उसमें आदर्श की ऐसी कोई ऊंचाई विद्यमान नहीं थी कि उस राज्य को राम राज्य की तरह युगों तक स्मरण किया जाए। इसे यूँ भी कह सकते हैं कि रामायण का युद्ध कर्तव्य को सामने रखकर लड़ा जाता है। भगवान राम यदि चाहते तो इस युद्ध से पूरी तरह बचा जा सकता था। उन्होंने स्वयं अपनी ओर से छेड़खानी की थी। सुपर्णखा को विरूप करने का उद्देश्य भी यही था। यह रावण के लिए चुनौती थी। लक्ष्मण अति लाघव सो नाक कान बिनु कीन, ताके कर रावण कहा मनो चुनौती दीन। यह कर्तव्य की पुकार थी जिसे श्री राम को इस संघर्ष के लिए प्रेरित किया था। राक्षसों द्वारा खाए गए ऋषि मुनियों की हड्डियों का ढेर देखकर करुणा से व्यथित रामभद्र ने प्रतिज्ञा की थी। निश्चरहीन करऊ मही भुज उठाई पनकीन, सकल मुनिन के आश्रम ही जाय जाय सुख दीन। महाभारत का युद्ध न्यायोचित अधिकार के लिए लड़ा गया था। वहाँ युद्ध बचाने का प्रयास है और द्रौपदी की दृष्टि में संधि नहीं, युद्ध श्रेष्ठ था। तो भी इसलिए कि वह स्वयं के अपमान का बदला चाहती है। अतः युद्ध क्षेत्र में अर्जुन के अंतर्द्वंद्व के पीछे भी यही मनोभावना और ग्लानि थी कि अंततोगत्वा यह युद्ध राज्य और भोगों के लिए लड़ा जा रहा है। अपने स्थान पर उसका यह सोचना सर्वथा मानवोचित था कि क्या इस रक्त से सनी पृथ्वी का उपभोग करना उचित होगा। फिर भी श्री कृष्ण यदि उसे युद्ध के लिए प्रेरित करते हैं तो अनेक कारणों के साथ एक मुख्य कारण यह भी था कि उनकी दृष्टि में यह विनाश अपरिहार्य था। भगवान राम और भगवान कृष्ण ने समाज के समक्ष जो जीव दर्शन प्रस्तुत किया, वह एक दूसरे से सर्वथा भिन्न होते हुए भी परस्पर पूरक है। भगवान राम अपने चरित्र के द्वारा आदर्श का स्वरूप प्रस्तुत करते हैं। यह लोक निर्माण की प्रक्रिया है। भगवान कृष्ण जीवन का यथार्थ प्रस्तुत करते हैं, जो एक ओर मिठास से भरा हुआ है तो दूसरी ओर वह कटु तिक्त भी कम नहीं है। भगवान राम काल प्रक्रिया को पुरुषार्थ द्वारा बदलने का आह्वान करते हैं, इसलिए उनके राज्य काल में त्रेता युग होते हुए भी मानसिक धरातल सतयुग के समान हो गया। सारी प्रकृति की गति ही तेरह हज़ार वर्ष के लिए बदल गई। त्रेता भई सतयुग की करनी, त्रेतायाम वर्तमानायाम कालकृत समो अभवत, रामे राजनि धर्मज्ञे सर्वभूत सुखावहे। श्री कृष्ण काल प्रक्रिया को परिवर्तित नहीं करते, वे सृष्टि को अपनी सहज गति से चलने देते हैं। काल प्रक्रिया में अवरोध उत्पन्न करने के स्थान पर वे उसे गति ही देते हैं। राम कहते हैं, सृष्टि बदलो। कृष्ण कहते हैं, दृष्टि बदलो। जब श्री रामभद्र सृष्टि बदलने की बात करते हैं, तब उसका उद्देश्य दृष्टि परिवर्तन का विरोध नहीं है।
दृष्टि बदलने की आवश्यकता तो प्रत्येक युग में है, पर दृष्टि परिवर्तन सामूहिक वस्तु नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति से यह आशा नहीं की जा सकती कि वह दृष्टि परिवर्तन कर लेगा। अपितु संभावना यही है कि इस दृष्टि परिवर्तन के नाम पर एक प्रकार की जड़ता आ सकती है। प्रत्येक स्वार्थ परायण व्यक्ति इस सिद्धांत का दुरुपयोग कर सकता है। आज भी समाज में इस प्रकार की प्रक्रिया चल रही है। दरिद्र व्यक्तियों को तथाकथित आध्यात्मवादी यह समझाने की चेष्टा करते हैं कि धन में कोई सुख नहीं है। यद्यपि इस प्रकार का उपदेश देने वाले स्वयं अपने लिए धन से प्राप्त होने वाली प्रत्येक सुविधा का उपभोग करना चाहते हैं। इस प्रकार का विरोधाभासी तथ्य लोगों के मन में उद्वेग और विद्रोह की सृष्टि कर देता है। दृष्टिकोण परिवर्तन के नाम पर इस प्रकार के मिथ्याचार का समर्थन नहीं किया जाना चाहिए। गोस्वामी जी ने दरिद्रता और अभाव के दुख को जाना था, इसीलिए उन्होंने दरिद्रता को सबसे बड़ा दुख बताया। नहीं दरिद्र सम दुख जग माही में उनकी स्वयं की अनुभूति बोल रही थी, इसीलिए वे राम राज्य का वर्णन करते हुए नहीं दरिद्र को दुखी न दीना को बहुत महत्व देते हैं। गोस्वामी जी की मान्यता के अनुकूल आदर्श समाज वही है जहाँ बहिरंग और आंतर दोनों ही प्रकार की संपन्नता विद्यमान हो। सामाजिक परिवर्तन के साथ दृष्टि परिवर्तन भगवान राम के आदर्श के अनुकूल है। क्या इसका तात्पर्य यह है कि श्री कृष्ण का दृष्टिवादी दर्शन त्रुटिपूर्ण है? नहीं, ऐसा कहना भगवान श्री कृष्ण के प्रति अन्याय होगा। व्यक्ति और समाज के समक्ष ऐसे जटिल अवसर आते हैं जब दृष्टिवाद ही उसकी रक्षा कर सकता है और उसे सांत्वना प्रदान कर सकता है। जीवन निर्माण की प्रक्रिया ही कुछ ऐसी जटिल है कि सदा वही होना संभव नहीं होता जिसे हम चाहते हैं। जीवन के समान मृत्यु भी अपरिहार्य सत्य है। पराभव, पीड़ा और मृत्यु के क्षणों में व्यक्ति इन घटनाओं के प्रति विशेष दृष्टि का आश्रय लेकर ही शांत और तटस्थ रह सकता है। भगवान कृष्ण के चरित्र में पग पग पर यही सत्य मुखर हो रहा है। बहिरंग दृष्टि से उनमें राग की पराकाष्ठा का दर्शन होता है। सत्य तो यह है कि उनके राग पक्ष ने ही जनमन को अधिक सम्मोहित किया है। वृंदावन की रसमयी लीलाएँ हृदय को बावाभिभूत कर देती हैं। उनकी चपल बाल लीला सलोने नटखट कन्हैया का वह रूप प्रस्तुत करती हैं जिस पर सारे ब्रजवासी तो लट्टू थे ही, आज भी सरस हृदयों में एक अनोखे भाव का संचार कर देती है। उनका गायों के पीछे भागना, माखन चुराना, सखाओं के साथ किया गया हास विलास क्या भूलने की वस्तु है।
फिर उनकी बांसुरी का वह जादू जो मनुष्यों की बात तो ही क्या, पशु, पक्षी, जड़, चेतन सभी को अपने स्नेह पाश में बाँध लेता है। प्रेममयी गोपियों का वह समर्पण जो लोक और वेद की मर्यादाओं से ऊपर उठा हुआ है, जिनके चरण रज की कामना लोक पितामह ब्रह्मा करते हैं। इतिहास का अविस्मरणीय पृष्ठ है। उनका वह अनुपम रास, गोपियों के साथ नृत्य करते कृष्ण, उनका श्रृंगार करने वाले कृष्ण, मानवती गोपियों को पैर पड़कर मनाने वाले कृष्ण को देखकर लगता है कि इन जैसा रागी संसार में हुआ ही नहीं, पर दृश्य परिवर्तन होता है अक्रूर के साथ उनकी मथुरा की यात्रा। विदाई का वह दृश्य किसे नहीं रुला देता, पर मथुरा में पहुँचते ही क्या से क्या हो गया। कंसवध के पश्चात वे नंद बाबा को विदा कर देते हैं, आश्वासन देते हैं पुनः ब्रज में लौट कर आने का, पर आश्वासन आश्वासन ही रहा। नंद यशोदा का वात्सल्य, गोपियों का समर्पण, बाल सहचरों का स्नेह, कोई भी तो उन्हें लौटाने में समर्थ नहीं होता। वह मधुमयी वंशी जिस पर विश्व विमोहित था, फिर कभी नहीं बजी। सारा वर्णन पढ़ते हुए भावुकों का हृदय विदीर्ण होने लगता है। क्या आश्चर्य, यदि ब्रजरस के भावुकों ने इन कृष्ण की सत्ता को ही अस्वीकार कर दिया। उनके कृष्ण वृंदावन को छोड़कर एक पग भी नहीं जाते। वृंदावनम परित्यज्य पादमेकम न गच्छति। उनके कृष्ण तो मुरली वाले श्याम हैं। हमारो मुरली वालो श्याम, बिनु मुरली बनमाल चंद्रिका नहीं पहचानत नाम। गोप रूप वृंदावन चारी ब्रजजन पूरन काम। याही सोहित चित बढ़ऊ नित दिन दिन पल छिन जाम। नंदी सुर गोवर्धन गोकुल बरसानो विश्राम। नागरी दास द्वारिका मथुरा इन सो कैसो काम। उनकी यह अस्वीकृति रस और भावराज्य के अनुकूल है, पर जीवन की यथार्थवादी विडंबना भी यही है कि वहाँ हमारी अस्वीकृति से कोई परिवर्तन नहीं होता। भावुकों के भाव राज्य में कृष्ण भले ही वृंदावन का एक क्षण के लिए भी त्याग न करते हों, इतिहास में तो उन्होंने व्रज का ऐसा त्याग किया कि लौटकर फिर गए ही नहीं। रसिकों के दूसरे पक्ष में इसमें विरह और प्रेम की प्रतिष्ठा की। आँसू बहाती हुई प्रतीक्षारत गोपियों के प्रेम वर्णन से साहित्य धन्य हुआ, पर इसका दूसरा पक्ष है जीवन की वास्तविकता। संयोग के साथ वियोग अवश्यम भावी है, प्रतिक्षण परिवर्तन हो रहा है और उसमें किसी क्षण को बाँध रखने की चेष्टा व्यर्थ है। अतीत कितना भी मधुर क्यों ना हो, वह रुकने से रहा। उसकी स्मृति सुखद भी हो सकती है और रुलाने वाली भी, पर केवल पुरानी स्मृति में डूबे रहना वर्तमान के प्रति अन्याय है।
वर्तमान को सार्थक करना व्यक्ति का कर्तव्य है। इसीलिए श्री कृष्ण मथुरा में प्रतिक्षण व्यस्त हैं। उनके पास शत शत कार्य हैं। वे गोपियों के स्नेह की स्मृति अब भी कर लेते हैं। उन्हें आश्वासन देने के लिए, दृष्टिकोण को परिवर्तित करने के लिए अपने प्रिय सखा उद्धव को वृंदावन भेजते हैं, पर वे स्वयं अतीत में नहीं लौट सकते। वर्तमान में वे पूरी तरह संलग्न हैं। उनके समक्ष गोपियाँ नहीं, कुब्जा है। कुब्जा जो हर दृष्टि से गोपियों से भिन्न है। गोपियों के सौंदर्य के स्थान पर उसके शरीर में टेढ़ापन है। प्रेम और समर्पण के स्थान पर वासना और उपभोग की कामना है। श्री कृष्ण उसे सुंदर बनाकर स्वीकार कर लेते हैं। गोपियों की स्मृति में वे वर्तमान की उपेक्षा नहीं करते, वे विवाह करते हुए संबंध स्वीकार करते हैं। पर एक विवाह उनके द्वितीय विवाह में बाधक नहीं है। कहीं विवाह इसलिए स्वीकार कर लेते हैं क्योंकि वह राजनैतिक आवश्यकता थी। सत्यभामा से विवाह करते हुए उनके समक्ष यही दृष्टिकोण मुख्य था। द्वारिका में बहुवंशीय समाज विद्यमान था। उसमें परस्पर मतभेद, आशंकाएँ और भय विद्यमान नहीं है। श्री कृष्ण ने किसी समय उनसे यह अनुरोध किया था कि वे स्यमंतक मणि उन्हें दे दें। वस्तुतः इस मणि की याचना के पीछे श्री कृष्ण की प्रलोभन वृत्ति नहीं थी। उन्हें यह ज्ञान था कि उस पर अनेक लोगों की लोलुप दृष्टि लगी हुई है। संघर्ष बचाने का सबसे अच्छा उपाय यही था कि वह ऐसे व्यक्ति के पास रहे जिसके प्रति विद्रोह का विचार अन्य लोग न कर सके। ऐसी क्षमता कृष्ण में ही थी। उस समय सत्राजित ने इसे अस्वीकार कर दिया, पर बाद में उन्हें लगा कि कृष्ण की उपेक्षा ठीक नहीं है और उन्होंने अपनी कन्या सत्यभामा को स्वीकार करने का अनुरोध श्री कृष्ण से किया। यदि कृष्ण इस संबंध को अस्वीकार कर देते तो उनकी आशंका और भी दृढ़ हो जाती। अतः यह संबंध उन्होंने स्वीकार कर लिया। विवाह में स्यमंतक मणि भी उपहार के रूप में दी गई, पर कृष्ण को यह ज्ञात था कि इस मणि के प्रति कितनी तीव्र आसक्ति सत्राजित के मन में विद्यमान है। फिर यह भी आशंका थी कि मणि ले लेने पर अनेक लोग यही कहेंगे कि मणि के प्रलोभन से यह विवाह श्री कृष्ण ने किया है। अतः इस प्रकार की धारणाओं का निराकरण उन्होंने उस मणि को लौटा कर किया। यह सब श्री कृष्ण की यथार्थवादी व्यवहारिक दृष्टि का प्रणाम, प्रमाण है। इसी प्रकार भौमासुर के कारागार से मुक्त की गई सोलह हज़ार राजकन्याओं को स्वीकार कर लेना उनकी व्यापक और उदार दृष्टि का प्रमाण है। उन राजकन्याओं को समाज में कोई भी अन्य व्यक्ति स्वीकार नहीं कर सकता था। ऐसी स्थिति में श्री कृष्ण ने उन्हें स्वीकार कर विलक्षण उदारता का परिचय दिया। उन राजकन्याओं ने भी अपने उद्धारक कंदर्प कमनीय कृष्ण को पति के रूप में पाकर स्वयं को धन्य माना।
इस संदर्भ में श्री राम का स्मरण आना स्वाभाविक है। वे बहिरंग दृष्टि से देखने पर श्री कृष्ण के समान अनुरागी नहीं प्रतीत होते। मदन मोहन सौंदर्य के होते हुए भी वे चपल न लगकर गंभीर प्रतीत होते हैं। वे स्वभाव से ही संकोची हैं, पर अंतर मन में वे अनुराग की मूर्ति हैं। सभी प्राणियों के प्रति वे स्नेह और अपनत्व से भरे हुए हैं, किंतु उनके अनुराग में भिन्नता है। श्री सीता के प्रति उनका अन्यानुराग अप्रतिम है। वे एक पत्नी व्रती हैं और जब विशेष परिस्थितियों में लोकाराधन तत्पर श्री राम को श्री सीता का परित्याग करना पड़ता है, तब भी वे समग्र मन से उनके प्रति ही अन्यनिष्ठ हैं। यहाँ तक कि वे यज्ञ विधि में आवश्यक होने पर भी द्वितीय विवाह की कल्पना भी नहीं कर सकते। सीता की स्वर्ण प्रतिमा को ही विधि पालन के लिए वर्ण करते हैं। उनके लिए अतीत की स्नेह भरी स्मृतियाँ ही यथेष्ट हैं। उन्होंने अतीत को हृदय में धारण करते हुए भी वर्तमान का सर्वश्रेष्ठ सदुपयोग किया। अतीत उनके हृदय की निधि थी, किंतु बहिरंग जीवन को उन्होंने पूरी तरह से प्रजा के संरक्षण में समर्पित किया। वे आदर्शनिष्ठ हैं, इसीलिए वे ऐसा कोई कार्य नहीं कर सकते जिसमें सिद्धांत से स्खलन प्रतीत हो। इसीलिए उनकी सारी प्रजा उनके चरित्र और आदर्शों से अनुप्राणित है। न केवल भगवान राम, अपितु सारी प्रजा एक पत्नी व्रत के आदर्श का पालन करती हुई अपने प्रभु के पथ की अनुगामिनी बनी। एक नारी व्रत रत सब झारी, ते मन वच क्रम पति हितकारी। श्री कृष्ण के अनुराग में आंतरिक विराग का दर्शन होता है। वे आत्मनिष्ठ हैं। भगवान राम के विराग में आंतरिक अनुराग की रसवंती प्रवाह हो रही है। वे लोकनिष्ठ हैं। भगवान राम का लोकनिष्ठ होना सार्थक है, क्योंकि वे अपनी इच्छा के अनुकूल लोक निर्माण कर सकते हैं। अयोध्या से लेकर लंका तक किया गया उनका अभियान सर्वत्र उनके आदर्श की विजय का ध्वजवाहक बना। राम राज्य की स्थापना हुई, पर प्रश्न तो यह है कि यदि लोक या समाज परिवर्तित न हो सके, उस समय व्यक्ति का क्या कर्तव्य है? इसे हम नन्हे दृष्टांत के द्वारा यो कह सकते हैं कि एक गृहस्थ के जीवन में यह इच्छा तो स्वाभाविक ही है कि सारा परिवार स्नेह, आदर्श और एकता के सूत्र में आबद्ध हो। और यदि ऐसा हो सके तो कहना ही क्या है? पर यदि ऐसा संभव न हो और वे परस्पर ईर्ष्या, मात्सर्य की भावना से भरे हुए हों तो उस समय एक विवेकी गृहपति क्या स्वयं को पीड़ा और पश्चाताप में डालकर अपने आत्मसुख की विनष्ट हो जाने दे? वस्तुतः इसे हम गृहपति का त्याग न कहकर अविवेक ही कह सकते हैं। उस समय उसे एक संन्यासी की भांति आचरण करना चाहिए। वह अपने आत्मानंद में स्थित रहकर ही स्वयं को सुरक्षित रख सकता है। भगवान राम ने अपने आदर्श के अनुकूल एक विशाल विश्व परिवार का निर्माण किया, पर श्री कृष्ण के समक्ष भिन्न परिस्थिति थी। सारा समाज और देश कलह और कटुता की उस सीमा में पहुँच चुका था जहाँ से उसका लौटना सर्वथा असंभव था।
अतः ऐसी स्थिति में अविचल श्री कृष्ण अपने स्वरूप में स्थित दिखाई देते हैं। बहिरंग व्यवहार में सतत पुरुषार्थरत होते हुए भी वे नियति का स्वागत करने के लिए सहज भाव से प्रस्तुत हैं। भगवान राम की तुलना में श्री कृष्ण प्रारंभ से ही सतत संघर्षों के बीच में पलते हुए दिखाई देते हैं। उनका प्राकट्य स्वयं विकट परिस्थितियों के बीच होता है। कंस के कठिन कारागार में बंदी माता पिता के समक्ष आविर्भूत होकर वे अपना संघर्षशील रूप प्रकट करते हैं। चमत्कारों का श्री गणेश यहीं से हो जाता है। प्रहरी सो जाते हैं, कारागार के कपाट खुल जाते हैं और फिर धर्मरात्रि को वसुदेव की गोदी में गोकुल तक होने वाली उनकी यात्रा एक रहस्यमय काव्य का सृजन करती है। छह मास की अवस्था में ही पूतना के प्राण लेकर अपनी अलौकिकता का वो परिचय देते हैं। ब्रज पर आने वाली समस्त आपत्तियों को वे खेल खेल में ही विनष्ट कर देते हैं। इंद्र के द्वारा किए जाने वाले घोर जल वर्षण के बीच गोवर्धन को कनिष्ठिका उंगली पर उठाकर ब्रज को संरक्षण प्रदान करने वाले श्री कृष्ण की झांकी किसी विस्मय विमुग्ध नहीं बना देती। उनकी सारी लीला पग पग पर अलौकिक चमत्कारों से भरी हुई है, पर यह ऐसा अद्भुत विरोधाभास है कि अलौकिक चमत्कारी श्री कृष्ण लोकमानस के परिवर्तन में इस चमत्कार का प्रयोग नहीं करते। दूसरी ओर भगवान राम का प्राकट्य किसी विलक्षण परिस्थिति में नहीं होता। वे सहज शांत भाव से राजभवन में चक्रवर्ती सम्राट के यहाँ प्रकट होते हैं। उनकी बाल्यावस्था संघर्ष शून्य है और कुल मिलाकर उनके चरित्र में चमत्कारों की वह विलक्षण परंपरा नहीं दिखाई देती जैसी श्री कृष्ण चरित्र में पग पग पर परिलक्षित होती है। पर उनका सबसे बड़ा चमत्कार था सारे जनमानस को परिवर्तित कर देना। दोनों चरित्रों में दिखाई देने वाला यह अद्भुत विरोधाभास जीवन के दो छोरों को छूता है। नियति, भाग्य और पुरुषार्थ का संघर्ष बड़ा पुराना है। दोनों के पक्ष और विपक्ष में बहुत कुछ कहा गया है। पुराण इतिहास में दोनों ही सिद्धांतों के पक्ष में दृष्टांतों की कमी रही है। ऐसा लगता है जैसे अनादि सृष्टि की ही भांति इन दोनों का संघर्ष सतत चलता ही रहता है। दिन और रात्रि के द्वंद्व में, प्रकाश और अंधकार के संघर्ष में कौन विजयी होता है, यह निर्णय देना सरल नहीं है। सूर्योदय को देखकर लगता है अंधकार पराजित हुआ। रवि मंडल देखत लघु लागा, उदयता सुत्रिभुवन तम भागा। पर सूर्योदय के बाद सूर्योस्त भी तो होता ही है, इसे हम अंधकार की विजय कह सकते हैं। एक की विजय और दूसरे की पराजय की आकांक्षा से क्या होने वाला है? अतः समाज ने स्वभावतः दोनों को स्वीकार कर लिया है। वह दिन में कर्म करते हुए सृजन, संघर्ष और संकल्प की पूर्ति में लग जाता है, पर रात्रि में निष्क्रियता और विश्राम भी एक सत्य है।
दिन हमें आँख खोलने की प्रेरणा देता है तो रात्रि नेत्र मूंदने का संदेश देती है। दोनों ही जीवन के दो छोर हैं। पुरुषार्थ यदि दिन है तो नियति रात्रि है। हमें दोनों के दुरुपयोग से बचना है। यदि दिन में कोई निष्क्रियता और आलस्य में समय व्यतीत करे और रात्रि को चिंताओं के भार से सो न सके तो दोनों का दुरुपयोग कर रहा है। दिन में संसार की चिंता यदि कर्तव्य है तो रात्रि को सारी चिंताएँ छोड़ देना भी परम आवश्यक है। भगवान राम दिन का स्वागत करते हैं तो श्री कृष्ण रात्रि का। राम राज्य में नियति की व्यवस्थाएँ समाप्त हो गई। काल, कर्म, स्वभाव और गुण का चक्र सृष्टि में चलता ही रहता है। फिरत सदा माया कर प्रेरा, काल कर्म स्वभाव गुण घेरा। किंतु राम राज्य में उस पर विजय पाली गई। राम राज नभघेस सुनु, सचराचर जग माही, काल कर्म स्वभाव गुण कृत दुख काहु ही नाही। पर काल, कर्म, स्वभाव और गुण का यह चक्र सर्वदा के लिए समान तो नहीं हो गया। राम राज्य की एक विशेष अवधि के बाद सृष्टि पुनः अपनी ही गति से चल रही थी। द्वापर युग नियति की विजय का युग है। महाभारत में पग पग पर काल और नियति की अनिवार्यता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। जो अवश्यम भावी है, उसे टाला नहीं जा सकता। उसे शांत मन से स्वीकार कर लेना ही सच्चा विवेक है। अविचलित मन से नियति को स्वीकार कर लेना भी नियति पर विजय का ही एक भिन्न मार्ग है। एक आक्रमणकारी को शक्ति द्वारा पराजित किया ही जाता है, किंतु बधिक को ही परास्त कर देता है, क्योंकि विरोधी भय और कष्ट ही तो देना चाहता है, उसमें असफल होने पर उसे विजय में भी पराजय का ही अनुभव होता है। अतः श्री कृष्ण के चरित्र को नियति पर विजय का भिन्न मार्ग भी कह सकते हैं, पर उनका नियतिवाद निष्क्रिय और असमर्थ व्यक्तियों का भाग्यवाद नहीं है। वे सतत पुरुषार्थ और कर्म की प्रेरणा देते हुए भी फल के विषय में उदासीन रहने की प्रेरणा प्रदान करते हैं। ठीक इसी तरह भगवान राम का पुरुषार्थवाद अहंकारी व्यक्तियों का मिथ्याभिमान नहीं है। उनमें अभिमान का लेश भी नहीं है। वे अपनी सफलता को स्वयं के पुरुषार्थ का परिणाम बताकर आत्मविज्ञापन नहीं करते। वे तो उसे गुरुजनों के आशीर्वाद और सभी के सम्मिलित सहयोग का परिणाम मानते हैं। गुरु वशिष्ठ कुल पूज्य हमारे, इनकी कृपा दनुज रन मारे। तुमरे बल में रावण मारयो, तिलक विभीषण कह पुनि सारयो। उपरोक्त वाक्यों में इनके शील का परिचय प्राप्त होता है। इस तरह श्री राम और श्री कृष्ण का पुरुषार्थवाद और नियतिवाद उन दोषों से सर्वथा शून्य है जो बहुधा इन वादियों में पाए जाते हैं।
भगवान श्री कृष्ण का सारा अवतार काल संघर्ष और रोमांचक गाथाओं से भरा हुआ है। उपनिषदों का चरैवेति उनमें चरितार्थ हो रहा है। जन्म की बेला से लेकर लीला संवरण तक वे चलते ही रहे। युद्धों का तो कोई अंत नहीं, लगता है उनका कोई वर्ष युद्ध शून्य नहीं है। ब्रज में तो दैत्य राक्षसों का आक्रमण होता ही रहा, पर मथुरा में ही कहाँ शांति रही। जरासंध ने ही अकेले मथुरा पर अठारह बार आक्रमण किया। सत्रह बार जरासंध को परास्त कर देने पर भी अठारहवीं बार वे पराजय स्वीकार कर लेते हैं। अपनी जन्मभूमि और राजधानी का परित्याग कर देने में उन्हें कोई संकोच नहीं होता। वे समुद्र तट पर जाकर दूर देश में पूर्ववासियों के साथ बस जाते हैं। वे उस राजपूती टेक का परिचय नहीं देते कि लड़कर भले ही समाप्त हो जाएँ, पर पीछे नहीं हटेंगे। वे यह भी निर्णय कर सकते थे कि कितना भी संघर्ष क्यों न करना पड़े, अपनी जन्मभूमि और राजधानी का परित्याग नहीं करेंगे। पर उन्होंने वह मार्ग चुना जो बहिरंग दृष्टि से भीरुता का मार्ग प्रतीत होता है। किंतु उनके चरित्र का यह भी अनोखा संतुलन है। ईश्वर के रूप में वे जरासंध को क्षण भर में समाप्त कर सकते थे। यह बात तो अपने स्थान पर सत्य है ही, पर लीला में वे एक भिन्न जीवन दर्शन प्रकट करते हैं। नई राजधानी का निर्माण स्वयं अपने आप में अनुपम चमत्कार था। लगता है वे ऊपर से जितने कर्मयोगी दिखाई देते हैं, अपने अंतर्मन में वे उतने ही बड़े संन्यासी हैं। जन्मभूमि की अतुलनीय महिमा है, पर संन्यासी की कौन सी जन्मभूमि? वह जहाँ जाकर रुक जाए, वहाँ उसका स्थान है। उसे एक स्थान पर रुकना भी नहीं चाहिए। संन्यासी तो वही है जो आसक्ति का त्याग कर दे। उसमें देश, काल, व्यक्ति किसी के प्रति ममता और आसक्ति नहीं होती। सचमुच ही श्री कृष्ण के चरित्र में इन तीनों में से किसी के प्रति आसक्ति नहीं है। वृंदावन से मथुरा और वहाँ से द्वारका में जा बसना उनकी देश में अनासक्ति का प्रमाण है। काल और व्यक्ति के प्रति उनकी अनासक्ति का दर्शन होता है द्वारिका की अंतिम लीला में। महर्षि दुर्वासा का मुनिमंडली के साथ द्वारिका में आगमन होता है। यह आगमन काल और नियति का ही आगमन था। श्री कृष्ण के पुत्रों के हृदय में इन महात्माओं का उपहास उड़ाने का संकल्प उठता है। संतों के प्रति अपार सम्मान की भावना रखने वाले भगवान कृष्ण के पुत्रों के मन में इस प्रकार के विचार विडंबना की पराकाष्ठा है। श्री कृष्ण के चरित्र का अद्भुत विरोधाभास फिर हमारे सामने आता है। विवाह की ही भांति उनके पुत्रों की संख्या भी अद्भुत है। सोलह हज़ार एक सौ आठ रानियों में उनके प्रत्येक रानी से दस दस पुत्र उत्पन्न हुए। रानियों और पुत्रों की यह संख्या एक घोर ग्रहासक्त व्यक्ति जैसे श्री कृष्ण का चित्र हमारे सामने उपस्थित करती है। पर अंतर्मन में यहाँ भी वे सबकी ओर से उदासीन हैं। रानियों को इस विशाल संख्या में एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या और कलह का भाव विद्यमान था। कृष्ण अनेक रूप धारण कर उन सभी को संतुष्ट करने का प्रयास करते हैं।
पुत्रों को लाड़ लड़ाते हैं, पर यह सब तो उनका बाह्य रूप था। अंतर्मन में वे सर्वथा अनासक्त थे। कृष्णा सखा उद्धव के शब्दों में श्री कृष्ण ने अपने चरित्र के द्वारा सांख्य योग का स्वरूप प्रकट किया। विश्वात्मा श्री भगवान ने भी द्वारिकापुरी में रहकर लोक और वेद की मर्यादा का पालन करते हुए सब प्रकार के भोग भोगे, किंतु सांख्य योग की स्थापना करने के लिए उनमें कभी आसक्त नहीं हुए। मधुर मुस्कान, स्नेहमयी चितवन, सुधामयी वाणी, निर्मल चरित्र तथा समस्त शोभा और सुंदरता के निवास अपने श्री विग्रह से लोक परलोक और विशेषतया यादवों को आनंदित किया तथा रात्रि में अपनी प्रियाओं के साथ क्षणिक अनुराग युक्त होकर समयोचित व्यवहार किया और इस प्रकार उन्हें भी सुख दिया। इस तरह बहुत वर्षों तक विहार करते करते उन्हें गृहस्थ आश्रम संबंधी भोग सामग्रियों से वैराग्य हो गया। इस शब्द में श्रीमद् भागवत में श्री कृष्ण के चरित्र की एक झांकी प्रस्तुत की गई है। उन्होंने अपने पुत्रों के प्रति चाहे जितने वात्सल्य का परिचय दिया हो, अंतर्मन में वे उनसे भी असंपृक्त थे। अतः श्री कृष्ण के आश्रय के दर्पित उन पुत्रों के मन में यदि उच्छृंखलता की वृत्ति आ गई तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं था। लगता है जैसे ईश्वर सृष्टि का दृष्टा मात्र है और सृष्टि में रहने वाले प्रत्येक जीव ईश्वर के पुत्र होते हुए भी स्वच्छंद आचरण का परिचय दे रहे हैं। उसका ही एक लघु प्रतिरूप द्वारका की लीला में प्रस्तुत किया गया। मानो इस लीला के द्वारा वह यह सिद्ध किया गया कि सुख और संतोष के लिए ईश्वर से संबद्ध होना ही यथेष्ट नहीं है। उसके निकटस्थ होते हुए भी यदि व्यक्ति उच्छृंखल आचरण करे तो विनाश अवश्यम भावी है। द्वारिका में यही हुआ। आगे का नेक्स्ट चैप्टर में। नारायण नारायण।